क्वेश्चन नंबर एक, मोहिनीअट्टम किस राज्य की नृत्य शैली है? ऑप्शन है A Tamil Nadu, B Andhra Pradesh, C Kerala, D Assam. सही जवाब है option C Kerala. Question number दो, गांधी जी किसे अपना राजनीतिक गुरु मानते थे? ऑप्शन है A Bal Gangadhar Tilak, B Gopal Krishna Gokhale, C Dada Bhai Naoroji, D Rajendra Prasad. सही जवाब है option B Gopal Krishna Gokhale. Question number तीन, गीत गोविंद काव्य के रचयिता कौन है? ऑप्शन है A Jaydev, B Surdas, C Keshavchandra, D Mirabai. सही जवाब है option A Jaydev. Question number चार, मनुष्य में क्रोमोसोम की संख्या कितनी होती है? ऑप्शन है ए छियालीस, बी पैंतालीस, सी बत्तीस, डी इकतालीस। सही जवाब है ऑप्शन ए छियालीस। क्वेश्चन नंबर पाँच, एक अश्वशक्ति में कितने वॉट होते हैं? ऑप्शन है ए 960 वॉट, बी 720 वॉट, सी 746 वॉट, डी 860 वॉट. सही जवाब है ऑप्शन सी 746 वॉट. क्वेश्चन नंबर छह, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अध्यक्ष कौन था? ऑप्शन है A Surendranath Banerjee, B Rabindranath Tagore, C Dada Bhai Naoroji, D Vyomesh Chandra Banerjee. सही जवाब है option D Vyomesh Chandra Banerjee. Question number सात, गांधी जी ने कांग्रेस के किस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? ऑप्शन है A Lucknow, B Amritsar, C Belgaum, D Kolkata. सही जवाब है option C Belgaum. Question number आठ, भारत में झंडा दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन है ए तीन दिसंबर, बी सात दिसंबर, सी ग्यारह दिसंबर, डी सत्रह दिसंबर। सही जवाब है ऑप्शन बी सात दिसंबर। क्वेश्चन नंबर नौ, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? ऑप्शन है ए सर्वोच्च न्यायालय, बी राष्ट्रपति, सी प्रधानमंत्री, डी मुख्यमंत्री। सही जवाब है ऑप्शन बी राष्ट्रपति। क्वेश्चन नंबर दस, शांति निकेतन की स्थापना किसने की? ऑप्शन है A Swami Vivekananda, B Dadabhai Naoroji, C Rabindranath Tagore, D Surendranath Banerjee. सही जवाब है option C Rabindranath Tagore. Question number ग्यारह, कांग्रेस का प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन था? ऑप्शन है A Abul Kalam Azad, B Zakir Hussain, C Badruddin Tayyab, D Afzal Khan. सही जवाब है option C Badruddin Tayyab. Question number बारह, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? ऑप्शन है A Rajkumari Amrit Kaur, B Vijayalakshmi Pandit, C Annie Besant, D Sarojini Naidu. सही जवाब है option C Annie Besant.
क्वेश्चन नंबर तेरह, कांग्रेस के प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? ऑप्शन है A Annie Besant, B Amrita Pritam, C Sarojini Naidu, D Vijayalakshmi Pandit. सही जवाब है option C Sarojini Naidu. Question number चौदह, निम्नलिखित में से किस ग्रह के सर्वाधिक उपग्रह है? ऑप्शन है ए बृहस्पति, बी शनि, सी शुक्र, डी अरुण। सही जवाब है option A Brihaspati. Question number पंद्रह, प्रथम बार राष्ट्रपति शासन किस राज्य में लागू किया गया? ऑप्शन है A Jammu Kashmir, B Punjab, C Rajasthan, D Paschim Bengal. सही जवाब है option B Punjab. Question number सोलह, विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है? ऑप्शन है A Thar, B Atacama, C Sahara, D इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है option C Sahara. Question number सत्रह, प्रथम गोलमेज सम्मेलन कहाँ हुआ था? ऑप्शन है A New Delhi, B London, C Mumbai, D इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है option B London. Question number अठारह, कंप्यूटर के लिए आईसी चिप आमतौर पर बनाए जाते हैं। ऑप्शन है A silicon, B chromium, C silica, D iron oxide. सही जवाब है option A silicon. Question number उन्नीस, महाबोधि मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन है A Varanasi, B Pataliputra, C Bodhgaya, D Rajgir. सही जवाब है option C Bodhgaya. Question number बीस, हीराकुंड बांध किस नदी पर अवस्थित है? ऑप्शन है ए गंगा नदी, बी हुगली नदी, सी महानदी, डी दामोदर नदी। सही जवाब है option C Mahanadi. Question number इक्कीस, थीन बांध किस नदी पर बनाया गया है? ऑप्शन है ए व्यास नदी, बी झेलम नदी, सी चिनाब नदी, डी रावी नदी। सही जवाब है ऑप्शन डी रावी नदी। क्वेश्चन नंबर बाईस, नीली क्रांति किससे संबंधित है? ऑप्शन है ए उर्वरक उत्पादन, बी अंडा उत्पादन, सी मत्स्य उत्पादन, डी तिलहन उत्पादन। सही जवाब है ऑप्शन सी मत्स्य उत्पादन। क्वेश्चन नंबर तेईस, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? ऑप्शन है A Gujarat, B Haryana, C Rajasthan, D Madhya Pradesh. सही जवाब है option C Rajasthan. Question number चौबीस, पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव कब पारित किया? ऑप्शन है ए 1927, बी 1929, सी 1931, डी 1942। सही जवाब है ऑप्शन बी 1929।
क्वेश्चन नंबर 25, भारत का सबसे बड़ा हिंदू मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन है A Cuttack, B Khajuraho, C Tiruchirappalli, D Puri. सही जवाब है option C Tiruchirappalli. Question number 26, कर्क रेखा पर स्थित भारतीय शहर कौन सा है? ऑप्शन है A Chandigarh, B Mumbai, C Ranchi, D Dispur. सही जवाब है option C Ranchi. Question number 27, Chhath Puja किस राज्य का प्रमुख त्योहार है? ऑप्शन है A Andhra Pradesh, B Tamil Nadu, C Bihar, D Kerala. सही जवाब है option C Bihar. Question number 28, Lal Bahadur Shastri cricket stadium स्थित है। ऑप्शन है A New Delhi, B Chennai, C Hyderabad, D Mumbai. सही जवाब है option C Hyderabad. Question number 29, विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन है ए 1 दिसंबर, बी 10 दिसंबर, सी 8 मार्च, डी 12 जुलाई। सही जवाब है ऑप्शन ए 1 दिसंबर। क्वेश्चन नंबर 30, शहीद दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन है ए 1 मार्च, बी 30 जनवरी, सी 24 जनवरी, डी 27 दिसंबर। सही जवाब है ऑप्शन बी 30 जनवरी।